हेलो जी मैं बना रही हूँ आज ब्रेड का मिठा और मैंने रख दिया इसमें एक गिलास पानी का और चिन्नी जितने वे आपको मन करें उतनी चिन्नी डाले आप चिन्नी की आप चासनी बनाए गर्म करके काफी जब तक उचासनी बनना जाए और मैंने काट लिए यहां पर ब्रेड के पीस मैंने बना लिए छोटी ब्रेड ही ली थी मैंने यह बहुत जल्दी बढ़ने वाला मिठा है यह जट पट्न में त्यार हो जाता है अब देखो मैंने इसको और रिफाइंड में में रिफाइंड यूज कर रही हूं आप देशी घी जैसे भी है उसको यूज कर सकते हैं मस्टर्ड ओइल में नहीं सिर्फ रिफाइंड ओइल ही लीजिए और इसको चासनी में ठंडी चासनी में डाले गर्म में ठंडी चासनी में डाले इसको और देखो यह कितने एक मिनट में या लगा इसको बनाने में यानिकी पाच मिनट में यह मिठा त्यार हो जाता है कि देखो कितने अच्छे लग रहे जैसे जलेबी की तरह कि टेस्ट है इसमें कि बहुती हिस्वा देश्ट स्वीट डिस है यह आपको मेरी रेस्पी कैसी लगी ब्रेड की मिठे की सबसे जल्दी बनने वाला तो मुझे आप कोमेंट करके बताए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए यह आपके सामने जट पट से ब्रेड का रेस्पी मिठे वाली त्यार है बहुत कम समय लगता है इसको बनाने में बहुत ही कम और समान भी बहुत ही ज़्यादा कम बस में दस दस रपे की ब्रेड से भी आदर ब्रेड रख दी और आदर ही ब्रेड का बनाया यह कि देखने में बड़ी अच्छा लगता है इसमें आप सौंफ भी डाल सकते हैं जासनी में मैंने सौंफ नहीं डाली पी सीवी सौंफ उससे साधिश्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसको सीम गेस में बनाना चाहिए हाय में नहीं लोज वाली से में चलाएं इसको और बस हलका-षलका सा पकाए बजलने ना दें इसको अगर आप ज्यादा स्कूब ब्राउन करेंगे तो ज्यादा टै़्ट नहीं आएगा इसमें इसको हलका सा ही ब्राउन की जिये आप और इसको एक तरफ चीनी वाली चास्णी में डालते रहें और देखो कैसे लग रहा है मुझे कुमेंट करें में ओिन कि अन्ड़्य कर शालते रहें बाल आते हैंस कि यूवर्ण